तो दोस्तों आज मैं आ गया हूँ Saras Food Festival में, जो कि है कनॉट प्लेस में इस वक्त लगा हुआ है। ये इस वक्त एक से लेके सत्रह तारीख दिसंबर तक लगा हुआ है और इसकी टाइमिंग रहती है ग्यारह से रात के दस बजे। तो ये देख सकते हैं, अभी मैं सुबह सुबह आ गया था ग्यारह बजे, तो अभी ज़्यादा स्टार्ट नहीं हुआ है। तो ऐसा कुछ लगता है यहाँ पे सब पे मेन्यू लिस्ट और रेट लिस्ट सामने ही लगा रखे हैं काउंटर पे। तो यहाँ पे ट्वेंटी नाइन स्टेट्स का आपको व्यंजन मिल जाएँगे। तो आप अगर फूड एंथुसियास्ट हो या आपको खाना खाना बहुत पसंद है तो आप यहाँ पर आके डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स का खाना ट्राई कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे जोन में डिवाइडेड है और ये कुछ ऐसा लगता है यहाँ पे आप सेल्फी या फ़ोटोज़ खिंचवा सकते हैं। तो अभी बिल्कुल खाली पड़ा है। तो जैसे कि आप देख सकते हो, मैंने कहा था ट्वेंटी नाइन स्टेट है। ये है सबसे पहले झारखंड। तो यहाँ पे ये देखिए, ये झारखंड का खाना है। यहाँ पे आपको मेन्यू लिस्ट मिल जाएगी। ये एक आलू और चने की सब्जी है जो कि यहाँ पे एक पेठू पेठू कुछ ऐसा बोलते हैं। ये देखिए इसके अंदर है ये ये पीसू है, मुझे नाम भूल गया हूँ मैं इसका। ये आपको पचास रुपये में दो पीस मिलते हैं और ये एक इनकी मीठे पकोड़े टाइप है। ये मुझे पता नहीं है इसका नाम ठीक से क्या था, लेकिन आपको ये मेन्यू लिस्ट में मिल जाएगी। तो ये देखिए, ये बहुत ही बढ़िया था क्योंकि मैंने ये टेस्ट किया था। तो इसके साथ और भी काफ़ी सारे व्यंजन थे। अभी सुबह सुबह तो सिर्फ यही सेट हुआ था। तो आप ये देख सकते हैं, ये रेट रेट लिस्ट है यहाँ पे राजस्थान की। राजस्थान के और मतलब दूसरे यूपी के यहाँ पे काफ़ी मतलब काउंटर दो या तीन बने हुए हैं। और अगर आपको लोकेशन चाहिए तो ये आपके म्यूज़ियम है जो म्यूज़ियम म्यूज़ियम ऑफ इल्यूज़न, उसके सामने ये आ, लगा हुआ है ये food festival. तो आप यहाँ पर आके ज़रूर ट्राई कीजिए क्योंकि सत्रह तारीख तक है और यहाँ पे खाना काफ़ी कुछ है खाने के लिए। आप देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स, हम लोग तो जा नहीं सकते अगर इतनी स्टेट्स में, तो आप एक ही जगह यहाँ पे अलग अलग स्टेट्स का खाना खा सकते हो। ये देखिए उड़ीसा का भी है, तो अभी बिल्कुल खाली है। यहाँ पे अलग अलग प्रोग्राम होते हैं सिंगिंग का और डांसिंग का, कल्चरल, और यहाँ पे आप शॉपिंग भी कर सकते हो। ये देखिए आप यहाँ पे आपको ऐसे कप वप्स मिल जाएँगे, थोड़े से महंगे हैं क्योंकि मैंने यहाँ पूछा था। तो जैसे कि आपने सुना ही होगा वन ट्वेंटी का एक है, तो आप देख सकते हैं काफ़ी महंगे हैं। और ये थोड़े छोटे मोटे खिलौने आपको मिल जाएंगे बच्चों के लिए। और यहाँ पे शॉपिंग के लिए आपको कपड़े भी मिल जाएंगे। ये वुलन के कपड़े हैं जो आप हैंड हैंडमेड और हैंड वीविंग से बने हुए। ये देखिए यहाँ पे आपको क्विल्ट्स यानी कि रज़ाइयाँ भी मिल जाएंगी। मेनली तो यहाँ पे खाने के लिए ही लोग आ रहे हैं। जैसे यूपी का एक स्टॉल ये है। और आप यहाँ पे ना जोन में डिवाइडेड है, जैसे जोन वन जोन टू एक लेफ्ट साइड में है और एक राइट साइड में जोन थ्री से लेके फाइव तक। यहाँ पे सबसे स्पेशल था बिहार का, जैसे आप लिट्टी चोखा आपने सुना होगा, तो यहाँ पे लिट्टी चोखा, मटन लिट्टी, चिकन लिट्टी सब मिल जाएगा। राजस्थान की सबसे फेमस जो होती है प्याज कचौरी और लिट आपका जो होता है चूरमा, वो आप देख सकते हो यहाँ मिल जाएँगे। यहाँ पे अभी सुबह सुबह कुछ बहुत ही कम लोग आए हुए थे तो अभी आप असम में स्पेशल चाय पी सकते हो। मैंने स्पेशल चाय भी पी थी तो काफ़ी अच्छी चाय थी तो आपको बिल्कुल अलग यूनिक सा फ्लेवर मिलेगा। यहाँ पे ब्राउन राइस खीर भी है जो मैंने ट्राई की थी बाद में तो वो भी आपको, आप कर सकते हो। उसका टेस्ट मुझे ठीक ठाक लगा, लेकिन यहाँ पे एक्सप्लोर करने के लिए बहुत कुछ है तो आप ज़रूर ट्राई करिए। अगर आप फ़ूड के एंथुसियास्ट हो और आपको फ़ूड अच्छा लगता है, street Food है बेसिकली यहाँ पे तो और यहाँ पे मतलब थोड़ा रेट लिस्ट थोड़ा ज़्यादा है और वो वाजिब दाम है क्योंकि ये लोग स्टॉल लगा रहे हैं दूसरे स्टेट्स की तो इनको रेंट भी देना होता है तो आप देख सकते हैं इसको। मेरे ख्याल से आप वंस इन अ टाइम आप दे सकते हैं इतना पैसा अगर आप खर्चने को तैयार है तो। तो यहाँ पे क्योंकि व्यंजन काफ़ी टेस्टी हैं और डिफरेंट है, आपको दिल्ली के किसी को कोने में नहीं मिलेंगी, जैसे मलाई घेवर था, ये घेवर के ऊपर बिल्कुल सामने जो आप मलाई देख रहे हैं, ये बिल्कुल इसके ऊपर डालते हैं तो बहुत ही बढ़िया लगता है। ये देखिए यहाँ पे काफ़ी कुछ है यहाँ पे जैसे हलवा है, मालपुए भी बन रहे थे, ये पकोड़े जो मैंने आपको बताया था, ये पकोड़े नहीं है, ये ये एक्चुअली तो ये दाल और चने की दाल और सूजी का बना हुआ है, थोड़ा क्रिस्पी भी था और आप कह सकते हैं जैसे राम लड्डू का टेस्ट था, थोड़ा सा उससे थोड़ा डिफरेंट होता है, लेकिन काफ़ी टेस्टी था और काफ़ी हेल्दी भी था अगर आपका ऑयल अच्छा है तो। तो इनफैक्ट ये देखिए यहाँ पे इनका प्रोसेस चल रहा है बनाने का, ये तेल में तल रहे हैं तो यहाँ पे वनस्पति यूज़ करते हैं जो मैंने पूछा था इनसे। और कई जगह रुचि गोल्ड का तेल है जो काफ़ी पॉपुलर है, जो ठेलों में लोग लेते हैं तो आप कम ही खाएँ क्योंकि इतना हेल्दी नहीं होता। तो आप ये देख सकते हैं, ये है आलू की सब्ज़ी साथ में जो दे रहे थे, आलू और काले चने की सब्ज़ी। तो ये देखिए, ये इनकी प्रिपरेशन है, ये फिफ्टी रुपीज़ का है, जो आप एक नाश्ते के टाइम खा सकते हैं। जो सबसे बेस्ट थी ना वो इनकी हरी चटनी थी, ये देखिए, ये इसके साथ जो हरी चटनी थी ना उसका जायका बहुत ही बढ़िया था, एकदम फ्रेश चटनी थी, तो मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी। तो आप भी ट्राई कर सकते हैं अगर कम रेट में आप देखना चाहते हैं एक बढ़िया सा नाश्ता फिफ्टी रुपीज़ का जो थोड़ा डिफरेंट हो, तो आप ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए, ये है मेरी चम्मच पे। और अगर आपको शॉल्स वॉल्स में इंटरेस्ट है, शॉल और ये ऐसे सूट, तो पश्मीना सूट, तो आप देख सकते हैं वहीं पर कश्मीर की आपके यहाँ पे स्टॉल्स लगी हुई हैं उसी के सा, साथ में, लेकिन यहाँ थोड़ा महंगा है रेट जो अगर आप पता करेंगे ना। तो जैसे कि आपने सुना रेट काफ़ी हाई है, तो अगर आपकी पॉकेट अलाउ करती है तो आप ले सकते हो, आ, क्योंकि क्वालिटी तो अच्छी है नो डाउट, बट क्या अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो अब हम चलते हैं वापस फूड फेस्टिवल की तरफ। ये देखिए यहाँ पे चूरमा भी है, हलवा भी है, घेवर भी है और यहाँ पे डोसा वोसा बनना शुरू हो गया है। काफ़ी कुछ है खाने को, जो आप बोलेंगे street Food वो सब कुछ है यहाँ पे। यहाँ मैंने एक सिक्किम की चाय ली थी, ये आप देख सकते हैं, ये इलायची वाली चाय थी।
इलायची वाली देखिए।
एक्सप्लोर करते हैं।
तो अगर आप थोड़ा बहुत और देखेंगे तो आपको वोवन मटेरियल में और भी बहुत कुछ मिलेगा। ये देखिए, ये गर्ल्स के लिए और या हैंडीक्राफ्ट तो हमने देखे ही थे, थोड़े बहुत कॉस्टली लग रहे थे मुझे, तो आप ये भी देख सकते हैं।
चिकन ढूंढ रहा हूँ जो अभी स्टार्ट नहीं हुआ है। तो चिकन देख रहे हैं, चिकन मिल जाए तो।
तो मुझे चिकन तो अभी दिखा नहीं, लेकिन मुझे kashmiri का कहवा मिल गया, जो यहाँ पर ये देखिए इतने बड़े जार में है। तो कहवा यहाँ पे फिफ्टी रुपीज़ का था। तो अभी तो अभी हम यहाँ से टोकन लेके आते हैं। ये देखिए रास्ते में देखिए यहाँ पे भाजी बनी हुई है, सब्जी, जो कि आप रुमाली रोटी के साथ ले सकते हैं। तो यहाँ पर आपका बिल करने का यहाँ पे ये एक तरीका है कि आप यहाँ पे एक कूपन ले सकते हैं जिसमें रिचार्ज करते हैं और ये इसको स्कैन कर लेते हैं जितने ही पैसों का रिचार्ज करते हैं। और ये देखिए मेरे kashmiri यहाँ पे एक आइटम आ चुका है, ये इनके कबाब टाइप है। तो यहाँ पे हमने कहवा ऑर्डर किया था, तो ये देखिए ये फिफ्टी रुपीज़ रुपीज़ का कहवा है।
है
इसमें बहुत सी वेराइटीज, सिक्सटीन वेराइटीज होती है, जैसे कड़ी मांग, सिनेमन और बहुत सारी, और वो याद नहीं है मुझे क्या क्या और थोड़े बहुत ग्रीन इलायची भी हम इसमें मिक्स करते हैं ऊपर से ये फ्रेश ग्रीन इलायची।
ग्रीन टी मिक्स होती है क्या इसमें? ग्रीन इलायची,
हाँ जी। ये
पचास रुपए में बड़ा छोटा सा ग्लास है, टेस्ट बहुत बढ़िया है।
तो यहाँ पे आप राजस्थानी स्टॉल पे आप मिर्ची वड़ा ले सकते हैं। ये देखिए, यह है मिर्ची वड़ा, फिफ्टी रुपीज़ का है। इसमें ये आपको लाल चटनी और हरी चटनी के साथ देंगे। यहाँ पर आपको दाबेली, चूरमा और बहुत अलग-अलग तरीके के राजस्थानी व्यंजन आपको मिल जाएंगे। pyaazkachori, मीठी कचौरी, मीठी कचौड़ी यानी मावा कचौड़ी भी आपको मिल जाएगी और टिक्की। ये देखिए आपको देख सकते हैं क्या-क्या है यहाँ पे। और यहाँ पे थोड़ा गुजरात का अगर आप देखेंगे तो नमकीनों से भरा हुआ ये गुजरात का स्टॉल है। यहाँ पे ये देखिए ये गुंजिया है जो आपको देखने में छोटी सी लग रही है क्योंकि बहुत बड़ा साइज़ था इसका। तो यहाँ पे ये भी देख सकते हैं और गोलगप्पे वगैरह ये सब भी मिल जाएंगे। और गोलगप्पे में एक स्पेशलिटी थी, यहाँ पे रागी के गोलगप्पे थे जो कि हंड्रेड रुपीज़ के फाइव पीसेस थे। तो अगर कुछ हेल्थ कॉन्शियस है तो वो भी देख सकते हैं। किसी को फ्रेश फ्रूट जूस लेना है तो यहाँ पे फ्रेश फ्रूट जूस का भी कॉर्नर था केरला के अंदर, जो कि अपने, अ, वेजिटेशन के लिए मशहूर है। तो यहाँ पे ये आंध्रा के अंदर बिरयानी के देखिए मटके में बिरयानी है। यहाँ पे चिकन, मटन और ये आपको वेज बिरयानी भी मिल जाएगी। ये अभी स्टार्ट ही कर रहे थे तो आप और भी देख सकते हैं। यहाँ देखिए ये फिशेज़ है, और फ़िश अभी मैरिनेट करके रखी हुई है। ये इसको, अ, एक्चुअली बारबेक्यू बनाएंगे बाद में जब ये स्टार्ट होगा, तो अभी मैरिनेटेड है ये सब। और ये देखिए यहाँ पे मुझे जो सबसे इंटरेस्टिंग और सबसे बढ़िया लगा था वो महाराष्ट्र का था, क्योंकि मुझे महाराष्ट्रियन फूड बहुत अच्छा लगता है, सबका अपना अपना टेस्ट है। तो ये देखिए यहाँ पे ये, ये अलग-अलग ऑप्शंस हैं आपके खाने के लिए, काफ़ी कुछ है यहाँ पे। देखिए ये चिकन के आइटम है काफ़ी सारे इनके पास।
फ्राइड चिकन रेडी है, चिल्ली हो जाएगी, नान हो जाए।
राइस में है कुछ?
राइस में हाँ सब है।
हाँ अच्छा ये तो छोले राइस है।
तो ये था पंजाब का स्टॉल जो कि इसमें काफ़ी कुछ था, तो आप देख सकते हो। तो मैंने यहाँ पे इस अब महाराष्ट्र के स्टॉल से मैंने यहाँ पे एक चिकन का आइटम लिया था, जो कि मैं उसका नाम भूल गया हूँ, तो आप मेन्यू कार्ड में देख सकते हैं। यहाँ पे चिकन का आइटम ये जो था, ये चिकन का आइटम जो था वो बहुत ही बढ़िया था। एक्चुअली इनका रेट था वन फिफ्टी रुपीज़ का, अगर आप सिर्फ चिकन लेंगे तो। अगर आप इसके साथ राइस लेंगे तो राइस में आपको फिफ्टी रुपीज़ एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। लेकिन इनके जो चिकन के पीसेस थे ना वो मैरिनेटेड थे, तो अंदर से काफ़ी सॉफ्ट था। कोई भी पीस ऐसा नहीं था जो भुरभुरा टाइप हो, जो आपको अच्छा ना लगे। तो इवन आप, मैंने यहाँ पे एक लेग पीस लिया था और एक नॉर्मल सा पीस लिया था।
अमेजिंग।
इसके बाद मैं आया केरला के स्टॉल पे, यहाँ पे इनका मेन्यू लिस्ट है और ये आइटम है जो इनके पास है, तो इन्हीं से पूछते हैं क्या क्या है ये।
ये क्या चीज़ है ma'am?
Chicken roll.
Chicken roll का फ्राइड है क्या?
चिकन एंड अंदर मसाला चिकन का
और ये?
Fish cutlet.
तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे बाकी के आइटम भी सेट होने शुरू हो गए हैं, बिल्कुल फ्रेश बनते हैं। सबसे अच्छी बात है ये बिल्कुल फ्रेश बनाते हैं, ये नहीं कि बहुत सारा इन्होंने कंटेनर में रखा हुआ है। ये तुरंत ही तुरंत पीछे की साइड जो इनका मेस है वहाँ पे ये बनाते रहते हैं रेगुलरली। थोड़ा सा ख़त्म होता है तुरंत ही बनाने लग जाते हैं। रो चिकन इन्होंने ले रखा है, रो चिकन या मटन, और पीछे प्रिपरेशन चलती रहती है और फ्रेश फ्रेश ये लेके आते रहते हैं। तो ये सबसे अच्छी बात है। तो यहाँ पे इनके पास पैकिंग की भी सुविधा उपलब्ध है, जो कि ये ट्वेंटी रुपीज़ में एक्स्ट्रा पैकिंग के लिए करते हैं। यहाँ पे देखिए पैकिंग हो रही है, यहाँ पे प्रॉन्स करी पैक हो रही है। तो उत्तराखंड में आप देख सकते हैं रागी के गोलगप्पे हैं जो मैंने आपको बताया था। यहाँ पे दस के बारह पीसेस हैं और सौ के बारह पीसेस हैं, मैंने पाँच बताए थे, वो मेरी मिस्टेक थी। तो यहाँ पे सिक्किम और मिज़ोरम में आपको मोमोज़ मिल जाएंगे, बहुत ही अच्छे नूडल्स और मोमोज़। ये अभी स्टार्ट नहीं हुए थे तो मैं आपको नहीं दिखा पाऊँगा। ये देखिए जलेबी का साइज़ देखिए यहाँ पे, ये उत्तर प्रदेश का खाना है। ये देखिए यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे ये फिर से राजस्थान, मैंने बताया था आपको राजस्थान के एक्चुअली टू, दो या तीन काउंटर है यहाँ पे। तो आप थोड़ी सी दूर जाएंगे तो आपको फिर से राजस्थान या उत्तर प्रदेश दिख जाएगा। दो तीन काउंटर है इनके, क्योंकि इनकी डिमांड भी ज़्यादा है, जैसे कि आप आइटम देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे ये असम की चाय है जो कि ये कुल्हड़ में दे रहे हैं। इनका टेस्ट भी बहुत अच्छा था, यूनिक था थोड़ा टेस्ट, आपको नॉर्मल चाय से बहुत ही यूनिक लगेगा। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने एक ली थी बाजरे की रोटी और ली थी मैंने यहाँ मक्के की रोटी। तो मैंने ये दोनों अलग-अलग काउंटर से लिए थे। एक हरियाणा से मैंने बाजरे की रोटी ली थी, ओ हरियाणा से मैंने मक्के की रोटी ली थी और पंजाब से मैंने बाजरे की रोटी ली थी। तो ये आंटी जी जो हैं ये बना रही थी बिल्कुल फ्रेश, तो ये काफ़ी अच्छी थी। तो मैंने इससे सबसे पहले इसके लिए रिचार्ज किया, क्योंकि 200 का सरसों का साग, ओ सरसों का साग और बाजरे की रोटी थी, और हंड्रेड रुपीज़ का मुझे हरियाणा के अंदर वो मिल गया था, सरसों का साग और मक्के की रोटी। तो मैंने दोनों का सरसों का साग पैक करवाया था, ट्वेंटी रुपीज़ मुझे एक्स्ट्रा देने पड़े थे, लेकिन टेस्ट दोनों का ही बहुत ही अच्छा था। और जो रोटी थी ना वो तो बहुत ही सॉफ्ट थी, बहुत यूनिक तरीके से वो रोटी बना रहे थे। आप देख सकते हैं आंटी बिल्कुल फ्रेश बना रही हैं। ये बाजरे का आटा बिल्कुल उन्होंने फ्रेश उसना था। और ये देखिए किस तरीके से अपने हैंड्स का यूज़ करके कितने प्यारे प्यार प्यार से ये रोटी बना रही है, बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता। थोड़ा सीखने में टाइम लगता है, लेकिन रोटी बहुत ही अच्छी थी। टू हंड्रेड रुपीज़ में I think ये जिस तरीके से इन्होंने बिल्कुल फ्रेश बनाया, बहुत ही बढ़िया खाना बनाया था। साग भी बहुत अच्छा था, ऊपर से काफ़ी सारा बटर डाला था इन्होंने और साथ में एक गुड़ की टिक्की दी थी। तो आपको एकदम देसी खाने का टेस्ट आ जाएगा। तो अगर आप कोई अच्छा लगता है तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए। साथ में इनके पास ये हलवा भी था और यहाँ पे भी आइटम सेट ही हो रहे थे, तो अभी इनके पास ज़्यादा दिखाने के लिए नहीं है क्योंकि मैं इस वक्त थोड़ा जल्दी आ गया था। तो ये देखिए, पंजाब में आपको राजमा तो हमेशा ही मिलेगा। तो यहाँ पे हमारी बाजरे की रोटी सिक रही है और ये देखिए, यहाँ मैंने गुड़ टेस्ट किया था जो कि बिल्कुल आपको गाँव की सुगंध आएगी उस गुड़ के अंदर और टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आएगा। तो ये देखिए, ये बिल्कुल स्पेशल देसी घी में बना रहे थे, तेल में नहीं बना रही थी रोटियाँ। तो ये देखिए, बहुत ही मेहनती आंटी थी यहाँ पे जो काम कर रही थी, यही बाजरे बाजरे की रोटी यही बनाती थी। ये देखिए, ये है साग जो कि साथ में दिया था बाजरे की रोटी में। इनका कंटेनर भी थोड़ा अच्छा खासा था, तो साग की क्वांटिटी भी सही लगी मुझे तो इस हिसाब से। और यहाँ पे अभी थोड़ी पब्लिक आनी शुरू हो गई है। तो यहाँ पे मैंने ये अपना पैकिंग करवा ली है इसके बाद। और यहाँ हमारी बन रही है बाजरे की रोटी पंजाब की साइड में, आप देख सकते हैं ये है। और यहाँ पे आगे जाके देखेंगे तो आपको जम्मू एंड कश्मीर के स्टॉल दिख जाएंगे और भी काफ़ी काफ़ी अच्छे अच्छे स्टॉल्स हैं। मतलब हर हर चीज़ अच्छी है, जो मतलब स्पेशलिटी है ना स्टेट्स की, वो हर जगह मिल रही थी। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये बन रही है बाज मक्के की रोटी। देखिए ये भी थोड़े अलग स्टाइल से बना रहे हैं, पन्नी में पन्नी यूज़ करते हैं। एक्चुअली हम भी ऐसे ही बनाते हैं, लेकिन अलग अलग लोग अलग अलग तरीके से बनाते हैं। तो यहाँ पे हमारा हो गया है पैकिंग और ये नेक्स्ट लॉट के लिए और आटा उसना जा रहा है। जैसे जैसे कि मैं आपको बोल रहा था, बिल्कुल फ्रेश यहाँ पे बन रहा है, तो सबसे अच्छी बात यही है, बिल्कुल फ्रेश आपके सामने बनेगा। तो यहाँ पैकिंग हो गई है पैकिंग। तो अगर आप देखेंगे थोड़ी देर बाद थोड़े अंधेरा सा हो गया तो, तो हमने यहाँ पे चाउमीन की स्टॉल पे गए थे, चाउमीन भी थी। और जो सबसे बढ़िया जगह थी ना वो थी बिहार में लिट्टी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे तो इतनी लंबी लाइन लगी हुई थी ना, थोड़ा अंधेरा होते ही कि आपको मिलेगा ही नहीं, मतलब आपको आधा पौना घंटा लगना पड़ेगा। मैंने भी पौना घंटा वेट करने के बाद ये मुझे लिट्टी चोखा मिला था। तो लिट्टी तो बिहार बिहार की जो है स्पेशल डिश है और यहाँ पे काफ़ी टेस्टी थी ये ना, वन फिफ्टी रुपीज़ की थी जो कि तीन लिट्टी इसमें मिल रही थी। और यहाँ पे इन्होंने एक कॉमन बोर्ड सा लगा रखा है जिस पे आप अपने रिव्यूज़ डाल सकते हो, आपको फूड फेस्टिवल कैसा लगा तो आप अपनी जिस हिसाब से आपका भी रिव्यू हो आप डाल सकते हो। तो यहाँ पे जो है ना, ये देखिए जो मैंने आपको दिखाई थी मैरिनेटेड फ़िश, वो यहाँ पे सिकरी है। यहाँ पे प्रॉन्स भी मिल रहे थे। और जो इसके बाद जो बेस्ट आइटम मुझे लगा महाराष्ट्र का वो था मटन। ये आप देखिए यहाँ पे मटन करी हो कितना इतना बढ़िया थी ना, साथ में ये दे रहे थे ज्वार की रोटी। ज्वार की रोटी के साथ मटन करी का जो टेस्ट था ना बहुत ही बढ़िया था। और यहाँ पे राजस्थानी थाली भी थी, तो राजस्थानी थाली हमने ली थी। ये देखिए इसमें इतना कुछ है राजस्थानी थाली के अंदर और टेस्ट एकदम औसम था, बहुत ही बढ़िया था। तो अगर आपका भी प्लान बन रहा है कुछ फूड खाने का अलग अलग स्टेट्स का तो आप ज़रूर जाइए। एक सीपी में लगा हुआ है, सत्रह तारीख तक है और आपको बड़ा मज़ा आएगा। Thank you.